और नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आप सभी का स्वागत है स्टडी टू सिलेक्शन 24x7 पर। आज इस वीडियो में हम सब बात करने वाले हैं UPSC 2023 में प्रथम रैंक हासिल करने वाले aditya srivastava के बारे में। आज उनके आंसर कॉपी को हम लोग देखेंगे कि उन्होंने अपना मेंस में आंसर कॉपी कैसे लिखा, किन किन बातों का ध्यान रखा कि उनको UPSC 2023 में पहला स्थान प्राप्त हुआ। अगर दोस्तों, अगर आप लोग UPSC 2024, 25, 26 का एग्जाम देना चाहते हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। इस वीडियो को लास्ट तक देखना, आपको हर एक चीज़ मालूम होगा कि आपको यूपीएससी में आंसर राइटिंग किस तरीके से लिखना चाहिए। फिलहाल इस वीडियो में आज हम सब बात करने वाले हैं जीएस वन के बारे में। जैसा आप सभी लोग देख सकते हैं, एक मिनट स्क्रीन पर वन मिनट चाहिए। आज हम सब बात करेंगे जीएस वन के बारे में। जीएस वन में मतलब यानी कि जब aditya srivastava ने अपना आंसर राइटिंग प्रैक्टिस किया था विजन आईएएस में, तो उन्होंने जब जीएस वन का आंसर राइटिंग किया तो उसमें देखते हैं उन्होंने आंसर किस तरीके से लिखा। इससे आपको ये भी मालूम होगा दोस्तों कि क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जाता है। तो वीडियो आप सभी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जरूर। तो एक मिनट जाइए। अब जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं, पहला चीज़ क्या है कि आपको किन किन बातों का ध्यान रखना है इस वीडियो में आप सभी को मालूम होगा। इससे आपका मेंस के आंसर राइटिंग में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाला है। पहला देखिए सवाल कह सकते हैं, पहला क्वेश्चन जो है, एक चीज़ ध्यान देना है आपको कि ये 10 नंबर का है, ठीक है। अब 10 नंबर का है और सबसे बड़ी चीज़ है कि आपको 150 वर्ड लिखना है। तो आपको इन चीज़ों पर ध्यान देना है कि 10 नंबर का मेरा क्वेश्चन है और 150 वर्ड में लिखना है। हो सकता है कि आपको अच्छा खासा नॉलेज हो इस टॉपिक पे, लेकिन दोस्तों ये यूपीएससी में आप कितने नॉलेज हैं, नॉलेजफुल है, इससे मतलब नहीं है। आपको कितना कुछ आता है इससे कोई मतलब नहीं है। यूपीएससी आईएएस का जो एग्ज़ाम होता है उसमें मेन जो इस एग्ज़ाम का जो मेन मतलब होता है कि आपको उस दिए गए समय में, दिए गए कह सकते हो जो टास्क है उसमें आप किस तरीके से उस ज़रूरतों को फुलफिल करते हैं। यहाँ पर 10 नंबर का सवाल है और 150 शब्दों में उत्तर को लिखना है। ऐसा नहीं है कि दो, ढाई सौ, तीन सौ, ऐसा नहीं करना है। तो इन सब चीज़ों को आपको ध्यान देना है। और दूसरी चीज़ यहाँ पर लिखा हुआ है, उम्मीदवारों को इस इसमें नहीं लिखना है। इंग्लिश में लिखा है candidates must not write on this margin. तो ये चीज़ ध्यान देना है, आपको यहाँ पर कुछ भी नहीं लिखना है। आपका आंसर राइटिंग हमेशा इन दोनों के बीच में ही होगा, ठीक है। अब आते हैं हम लोग क्वेश्चन की तरफ ध्यान देते हैं। क्वेश्चन हिंदी में भी है, इंग्लिश में भी है, जो जिसको जिस तरीके से पढ़ना वो उस तरीके से पढ़ सकता है। देखो इंग्लिश मीडियम का जो बच्चा होता है, जो, जो इंग्लिश में आंसर लिखता है वो भी हिंदी का एक बार जरूर पढ़ता है, क्योंकि कुछ शब्द ऐसे होते हैं जो हिंदी में पढ़ने के बाद अच्छे समझ में आता है, तो इसलिए दोनों, दोनों लैंग्वेज इसमें होता है। अब पहला क्वेश्चन है, भारत के भा-, भारत के पारंपरिक रंगमंच के रूप समाज के आदर्शों, भावनाओं तथा समुदायों में एक व्यक्ति की भूमिका को दर्शाते हैं। उदाहरण सहित विवेचना कीजिए 150 शब्दों में। इंग्लिश में वही सेम चीज़ लिखा हुआ है, the traditional theatre form of India reflect the ideals and emotion of society and an individual's role in community, discuss with example. ये ध्यान देना, एग्जाम्पल, ठीक है। अब देखते हैं कि इन्होंने आंसर किस तरीके से लिखा। सबसे पहली चीज़, एक चीज़ ध्यान देना, मान लेते हैं कि आपको इस क्वेश्चन का आंसर नहीं आ रहा है, मान लेते हैं एक समय पर इस क्वेश्चन का आंसर आपको बिल्कुल नहीं आता है, लेकिन आपने थोड़ा थोड़ा कुछ ना कुछ तो भाई जब यूपीएससी की तैयारी करेंगे, मेंस तक जब आप पहुंच जाएंगे तो जाहिर सी बात है आपका, आपको थोड़ा बहुत तो नॉलेज होगा ही होगा। तो आपको क्या करना है, कुछ वर्ड उस क्वेश्चन में पकड़ना है, उस वर्ड के साथ खेल जाना है। अगर ये दस नंबर का क्वेश्चन है, अगर मान लीजिए आपको कुछ भी नहीं आता, लेकिन आपने इस क्वेश्चन में एक दो वर्ड को सही तरीके से पकड़ा और उसको सही तरीके से उत्तर लिख देंगे तो जाहिर सी बात है तीन चार नंबर आपको नॉर्मली मिल जाएंगे। तो फिर कुछ ना लिखने से अच्छा है कि आप कुछ लिख कर जरूर आए, आंसर क्वेश्चन को कभी खाली मत छोड़िएगा, ये चीज़ ध्यान दीजिएगा। आप जैसे यहाँ पर लिखा है the traditional theatre form of India, इस शब्द को आप ले लीजिए। क्या लिखा है, reflect the ideals and emotion of society. अब इसको आप छोड़ दीजिए, सिर्फ आप इस चीज़ को लीजिए। जब आप the traditional theatre form of India के बारे में जब आप थोड़ा बहुत लिखना शुरू कर देंगे तो जाहिर सी बात है उसमें सोसाइटी के कुछ वर्ड आ ही जाएंगे कि सोसाइटी पे क्या फ़र्क है, सोसाइटी उससे क्या सीखती है। तो अगर आप यहाँ से कुछ वर्ड को आ, अगर आप पिकअप करते हैं तो आप अपना आंसर को सही तरीके से लिख सकते हैं। अब इनका देख लीजिए, इन्होंने आंसर किस तरीके से लिखा है। यहाँ पर देख सकते हैं कि रामलीला के बारे में इन्होंने इस अपने आंसर में मेंशन किया है। फिर उसके बाद में देख सकते हैं लिखा है we rewarded as intangible heritage and are already there in UNESCO intangible list. अब चीज़ों को इन्होंने लिखा है, कह सकते हो एक इंट्रो के रूप में, उसके बाद में इन्होंने अपने आंसर में चीज़ों को एक बॉक्स के रूप में कर दिया है कि जिससे जो एग्जामिनर होगा जब वो कॉपी चेक करेगा तो उसके दिमाग में एक चीज़ ये आ जाएगा कि देखो जब किसी चीज़ को अगर आप हाईलाइट कर देते हो या फिर किसी चीज़ को किसी बॉक्स में जब आप आंसर को लिख देते हो तो एग्जामिनर को ऐसा लगता है कि इसने जो लिखा होगा अच्छा ही लिखा होगा, क्योंकि इसने हर छोटी चीज़ पर ध्यान दिया, जैसे अंडरलाइन कहाँ करना है। तो एग्जामिनर जब एक आंसर दो आंसर जब आपका वो चेक करता है तो तीसरे चौथे में जब आता है तो उसको ये लगता है कि इसने ठीक ही लिखा होगा, जिससे बहुत प्लस पॉइंट है आप सभी का। तो इन सब चीज़ों पर ध्यान देना। फिर हर चीज़ को एक पॉइंट वाइज लिखना, जैसे Ramlila of UP show the importance of epics in life of people, Ramayana, ठीक है, ये चीज़ ध्यान देना, ठीक। फिर जैसे यहाँ पर और लिखा हुआ है पॉइंट वाइज करके, पॉइंट नंबर दो, theatre of Krishna Leela in Mathura show the importance of love as a value. फिर ये क्या लिखा है, आई थिंक राम नाम, शायद मैं कुछ गलत प्रोनाउंस कर रहा हूँ, खैर कोई बात नहीं। आप Uttarakhand show the local emotion of nature centric life. तो देखो किस तरीके से इन्होंने चीज़ों को लिखा है, ठीक है, हर एक पॉइंट को लिखते हुए हर स्टेट या फिर जहाँ पर भी जिस तरीके से उन्होंने हर एक पॉइंट को लिखा है। और फिर सबसे बड़ी चीज़ जानते हैं क्या इसमें, इन्होंने इस चीज़ को अंडरलाइन कर दिया, मतलब कह सकते हो इसमें एक बॉक्स बना दिया, जिससे एग्जामिनर को सिर्फ जैसे ये बॉक्स देखेगा, फिर जैसे यहाँ लिख लिखा है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर एक मिनट जाइए, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है कृष्णा लीला, फिर यहाँ लिखा हुआ है लव, तो वो एग्जामिनर तुरंत यहाँ पर तुरंत कनेक्ट कर लेगा, ठीक है। उसको ये लगेगा कि आगे इन्होंने जो भी लिखा होगा वो सब चीज़ें सही होगा। अब देख सकते हैं हर एक चीज़ को पॉइंट वाइज करना और जहाँ पर ज़रूरत भी पड़े वहाँ पर डायग्राम भी बना देना। अब जैसे अब आप आ जाइए क्वेश्चन नंबर टू पे, अब ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू पे आप यहाँ पर देख लीजिए, लिखा है सांची स्तूप के ऐतिहासिक और स्थापत्य कला संबंधी महत्व का विवरण दीजिए, साथ ही चर्चा कीजिए कि इसने भारत में भविष्य के स्थापत्य कला को किस प्रकार प्रेरित किया। डेढ़ सौ शब्दों में लिखना है, दस नंबर का क्वेश्चन है, इंग्लिश में भी लिखा है, पढ़ लेना। ठीक है, इसमें लिखा है provide an account of historical and and architectural importance of Sanchi Stupa, discuss how is the inspired the future architecture in India. ठीक, अब देखिए सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है कि इन्होंने यहाँ पर एक डायग्राम बना दिया। अब डायग्राम बनाने से क्या होगा, जो बच्चा या जो इंसान डायग्राम इस आंसर कॉपी में जिसने बनाया होगा, तो जब एग्जामिनर कॉपी चेक करेगा तो उसके डायग्राम से उसको हर सवाल का उत्तर मिल जाएगा। वहीं पर उसको लगेगा कि इसका कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर है, क्योंकि देखिए डायग्राम इंसान वही बना सकता है जिसका कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर हो। तो इससे क्या होगा कि उसको ये लगेगा कि इसने जो लिखा होगा कहीं ना कहीं सब चीज़ सही ही होगा। तो इससे एग्जामिनर के दिमाग में आपके प्रति, मैं हिंदी में बोल रहा हूँ इसलिए कि आपको बढ़िया समझ में आए, आपके प्रति जो एक पॉजिटिव छवि बन जाती है। ठीक है, ये चीज़ ध्यान देना है। ठीक है, इसे लिखा है Sanchi Stupa is an important stupa located in the Madhya Pradesh and is based on the ideal of Buddhism. ठीक है, अब ये यहाँ पर हर पॉइंट को इन्होंने अच्छे तरीके से लिखा है, जैसे हिस्टोरिकल सिग्निफिकेंस पॉइंट नंबर एक, पॉइंट नंबर दो करते हुए। ठीक है, फिर आप नीचे आ जाइए, फिर देखिए आर्किटेक्चरल सिग्निफिकेंस, ठीक है, पॉइंट एक, पॉइंट पॉइंट एक करके, पॉइंट दो करके, पॉइंट तीन, पॉइंट चार करके। ठीक है, तो ऐसे आपको चीज़ों पर ध्यान देना, जहाँ पर इनको ऐसा लगा है कि जहाँ पर कहाँ पर हाईलाइट करना है, कहाँ पर बॉक्स बनाना है, तो इन सब छोटी छोटी चीज़ों पर अगर आप ध्यान देंगे तो आपको ये जाहिर सी बात है कि और लोगों से आपका अच्छा नंबर मिलेगा और जिससे आपका रैंक डिसाइड हो जाएगा। तो फिलहाल मैंने आज हम लोगों ने फर्स्ट क्वेश्चन और सेकंड क्वेश्चन पर देखा, उस पर डिस्कस किया, और अगर आप लोग चाहेंगे तो मैं G S four, D S two, G S three पर भी लाऊंगा और जी एस वन के और तमाम सारे सवालों पर भी हम लोग बात करेंगे। इस वीडियो अच्छा लगा तो जरूर कमेंट बॉक्स में लिख देना, जो भी डाउट हो, जो भी संबंधित चीज़ें हो यूपीएससी संबंधित, जरूर कमेंट बॉक्स में लिख देना, उस पर हम लोग बात कर लेंगे। मिलते हैं किसी और वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।